Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को मेंडल द्वारा प्रतिपादित द्विसंकर संकरण अथवा dihybrid cross के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। एक संकर संकरण प्रयोग करने के बाद मेंडल ने एक से अधिक लक्षणों की वंशागति का अध्ययन करने का सोचा, जिसमें उन्होंने दो युग्म विकल्पी लक्षणों वाले पौधों का क्रॉस करवाया। तो ऐसे संकरण को जिसमें दो जोड़ी विपरीत लक्षण भाग लेते हैं उसे द्विसंकर संकरण कहते हैं। अर्थात ऐसा संकरण जिसमें दो जोड़ी विपरीत लक्षण भाग लेते हैं उसे dihybrid cross कहा जाता है। तो कुल मिलाकर के द्विसंकर संकरण की परिभाषा होगी जब दो जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले पौधों के बीच संकरण या क्रॉस कराया जाता है तो उसे dihybrid cross अथवा द्विसंकर संकरण अथवा द्विसंकरीय कहा जाता है। इस प्रकार से संकरण के लिए मेंडल ने दो प्रकार के पौधों को चुना, पहले गोल तथा पीले बीज वाले तथा दूसरे हरे तथा झुर्रीदार बीज वाले। इनमें से पीले और गोल वाले प्रभावी लक्षण वाले पौधे थे, जबकि हरे और झुर्रीदार वाले अप्रभावी थे। मतलब मेंडल ने द्विसंकर क्रॉस के लिए या dihybrid cross के लिए मटर के बीज का आवरण के रंग और उसके आकार के आधार पर चुना। तो चार्ट में देखिए, बीजावरण के रंग में पीला प्रभावी लक्षण वाला चुना और फिर हरा अप्रभावी लक्षण वाला चुना। ऐसे ही बीज के आकार के लिए गोल प्रभावी लक्षण के लिए चुना और झुर्रीदार अप्रभावी लक्षण के लिए चुना। इसी को कैपिटल वाई और कैपिटल आर के रूप में दर्शाया हुआ है। डबल वाई और डबल आर इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि कोशिकाओं में लक्षण पेयर्स में पाए जाते हैं। मैंने पहले ही वीडियो में आपको बताया था जब एक संकर संकरण समझा रहे थे। तो पीले गोल या YYRR वाले शुद्ध पौधे हैं या प्रभावी लक्षण वाले हैं। दूसरी तरफ हरे झुर्रीदार को स्मॉल वाई और स्मॉल are से दर्शाया गया है, यानी कि जोड़ों में लिखा गया है। तो जोड़ों में क्यों लिखा गया अभी आपको बता ही चुके हैं। तो ये भी हुए शुद्ध होते हैं, यानी ये भी पौधे शुद्ध हैं। अब इन दोनों के बीच में क्रॉस करवाया जाता है। तो क्रॉस करवाने पर F1 पीढ़ी में या प्रथम पीढ़ी में पीले गोल वाली संकर संतति प्राप्त होती है, यानी पीले गोल वाले संतानें उत्पन्न होती हैं। मतलब क्रॉस के बाद पहली पीढ़ी में पीले गोल वाले संकर पौधे मिलते हैं।
Means capital Y small y, capital R और स्मॉल are, मतलब दो युग्म विकल्पी लक्षणों वाले बीजों में संकरण कराने पर उत्पन्न प्रथम संतानीय पीढ़ी में F1 में सभी बीज गोल तथा पीले उत्पन्न होते हैं। फिर इस पीढ़ी के पौधों में स्वपरागण कराया जाता है, यानी प्रथम पीढ़ी के पौधों में स्वपरागण कराते हैं और स्वपरागण के द्वारा उत्पन्न द्वितीय संतानीय पीढ़ी F2 में चार प्रकार के 16 बीज प्राप्त होते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, 9 बीज पीले और गोल होते हैं, 3 बीज पीले और झुर्रीदार हुए, 3 गोल और हरे हुए तथा एक हरा और झुर्रीदार हुआ। जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है कि 9 बीज जो हैं वो पीले और गोल हैं, 3 बीज पीले और झुर्रीदार हैं, 3 जो हैं वो गोल और हरे हैं तथा एक जो है वो हरा और झुर्रीदार है। मतलब दूसरी पीढ़ी F2 में पीले व गोल बीज, पीले व झुर्रीदार बीज, हरे व गोल बीज तथा झुर्रीदार व हरे बीज 9:3:3:1 के अनुपात में प्राप्त होते हैं। तो बीज के आवरण का पीला या हरा रंग बीज के गोल या झुर्रीदार आकार में से किसी के साथ भी जा सकता है। अतः किसी लक्षण के कारक युग्म में से कारकों का चयन स्वतंत्र होता है। इस नियम के अनुसार जब दो या दो से अधिक युग्म विकल्पी लक्षणों में से एक दूसरे से भिन्न होते हैं तो उनमें से एक लक्षण की वंशागति पर दूसरे लक्षणों की उपस्थिति का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यानी कि मेंडल ने अंत में कंक्लूजन जो निकाला, जो नियम निकाला, बताया कि जब दो या दो से अधिक युग्म विकल्पी लक्षणों में से एक दूसरे से भिन्न होते हैं तो उनमें से एक लक्षण की वंशागति पर दूसरे लक्षणों की उपस्थिति का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है।